नमस्कार गुड मॉर्निंग बंसल नीउस देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ शुभांगी सिंग मिश्रा ये बुलिटिन की शुरुआत में सबसे पहले बात करेंगे भोपाल की जहां आज सीएम डॉक्टर मोहन यादव बैठक लेने वाले है आपको बता दे कि उमर्य में हुई हातियों की मौत पर मद्रप्रदेश सरकार गंभीर है और ऐसे में आज शाम साथ बचे सीएम हाउस में सीएम मोहन यादव एक बैठक करने जा रही है बीटी आर में बांधवगर टाइगर रिजव में हातियों की मौत मामले में ये एहम बैठक होने जा रही है वन सरकार दोरा एक उचिस तरिये दल जिसमें वन राजिमंत्री भी शामिल थे और कुल मिलाकर ये कहा जाए कि अब तक इस पश्ट नहीं हो पाया है कि हातियों की मौत के पीछे वज़ा क्या है ऐसे में मुखे मंत्री ने 24 घंटे में जाच रिपोर्ट मांगी थी और आज शा शानक दस हातियों की मौत से हडकंप मचा हुआ है बांधवगर टाइगर रिजर्व में हातियों की मौत हुई थी और वन विभाग अब तक ये पता नहीं लगा पाया कि आखिर हातियों की मौत कैसे थी समवादाता सूरच का रूप कर लेते हमारे साथ इस खबर पलाई जुड़ गए हैं सूरच जिस तरह से ये मामला सामने आया था कई तथे इसमें सामने आये थे कभी कहा जा रहा था जहरीला पदार्त खाया गया कभी बोला गया कोदो कुटकी की फसल खाने से हुआ लेकिन अब जो स्थिती है वो लगभक स्पष्ट हो रही है मुख्यमंत्री का कहना है कि जाच रिपोर्ट के आधार पर ही अब आगे कारिवाई होगी और ऐसे में आज एक बड़ी बैठक होगी सबसे पहले दो हाथियों की मौत हुई थी उसके चलते कहीं ने कहीं मौत हो सकती है लेकिन सरकार लगातार गंबीर है कि आकर इतनी बड़ी संख्या में हाथियों की मौत वो भी कोदों खाने से तो कहिन की सरकार को ये बात हजब नहीं हुए इसाधिया करने के लगातार सरकार गंबीर भी है तीन सदसी जाच दल भी बनाये गए इसमें बनराज्य मंतरी दिले पहलवार एसी एस हसुक मनवाल के साथी पीसी सी एप असीम स्रीवास्ताव मौके पर पहुँचे हैं इसमें उमरिया के आथ पास दो गौव की बात कर दो किसानों को हांटियों ने हमले में मार गिराया हैं ऐसे एसे में उनके परिवारों से भी मुक्यमों मुक्यमूंतिया zwak i'm फूंसे जूव्य हृ लग लग हुई जहांपर । दस अạnhियों के मौत हुई हुई टो वही दो ग्राम्मिलों की मौत भी हुई है दुनों के 27 किल One-2 का इस अंतर रहरे हैं अपर उनकी मौत, कौन से हातियों की हमले के कारण हुई है पूरा मामला क्या आए अखर घटना करम इस प्रकार से हुआ हातियों का जुंड कहा से कहा जा रहा था तो तमाम जो जांच के विंदू है उनके आधार पर जांच रिपोर्ट टैकी जाएगी और जो हातियों का विसरा है वो खासों से इंडियन इंस् इमाम पधिकारियों से चर्चा करेंगे जो वाइड लाइब के एक्सपर्ट सें उनसे बात करेंगे साथी संबहुता जो ग्रामी जिन आसपास रहने वारे लोग हैं उनसे जो फीडबैक मिलेगा वो जो जाज समयती कमेटी है वो आज मुख्यमंतरी को बताएगी आखिर प दुखी और बतित नजर आ रहे हैं ऐसे में उनके आसपास भी जांगे लगातार जाच की बात हो रही है दिल्ली से जाच दल आता है फिर कल वन्य राजिमंतरी अपने दो अधिकारियों के साथ वहां पहुशते हैं जाचे तो बहुत हो रही है लेकिनि अब तक इस पश्ट नहीं हो पा रहा है कि वज़ा क्या है और ऐसे में देखना होगा कि अब मुख्यमंतरी इस पूरे मामले पर आगे क्या एक्शन लेते हैं फिलाल बहुत शुक्रिया आपका तमाम बातचीत के लिए तो देखिए